नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। महाराष्ट्र की सियासत में एक बड़े भूचाल का अंदेशा एक बार फिर से लगाए जाना शुरू हो चुका है, क्योंकि महाराष्ट्र में जो है इस वक्त शिंदे वर्सेस उद्धव की जो लड़ाई चल रही थी वो अब शिंदे वर्सेस उद्धव की लड़ाई नहीं रह गई, अब वो शिंदे वर्सेस जो है पूरे एमवीए की लड़ाई बन चुकी है। अब आपके मन में सवाल उठ रहे होंगे कि एमवीए की लड़ाई तो पहले भी थी, फिर आज हम दोबारा से उसका नाम क्यों इस तरीके से ले रहे हैं? तो देखिए, एक तरफ जहां पर शरद पवार का जो तेवर था वो कहीं ना कहीं शिंदे के लिए काफ़ी आसान सुलझा हुआ सा होता जा रहा था, वहीं दूसरी तरफ उद्धव के लिए बेहद ही मुश्किल हो रहा था और सब यही मान रहे थे कि अब एमवीए जो है वो गिर जाएगी और एक तरफ जहां शिंदे हर मौके पर जीत हासिल कर रहे हैं वो आगामी समय के चुनाव को भी बड़ी आसानी से जीत जाएंगे। दूसरी तरफ उद्धव जो बिल्कुल बेसहाय हो चुके थे, अब उस उद्धव को जो है एक बड़ी खुशखबरी के तौर पर जो है शरद पवार का ऐलान सुनने को मिला है, क्योंकि बड़े ऐलान के साथ ही शरद पवार ने इस बात की घोषणा कर दी है कि एमवीए जो है वो चाहे लोकसभा हो या फिर विधानसभा चुनाव हो, तमाम चुनावों में जो है पूरे गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेगी। शरद पवार का ये बयान ऐसे समय पर आया है जब कयास ये लगाए जा रहे थे कि uddhav thackeray के पास जो है अब चुनाव लड़ने के लिए कुछ भी नहीं बचा, यहाँ तक कि उनका एमवीए भी नहीं बचा है। लेकिन अब एमवीए की इस बढ़त के साथ जो है चुनावी मैदान में उतरना uddhav thackeray के लिए कितना ज़्यादा सफलदायक रहेगा वो तो देखिए आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन uddhav thackeray के लिए ये बड़ी खुशखबरी किसी जंग जीते हुए मैदान से कम नहीं है, क्योंकि अब भी हम ये देख रहे थे कि uddhav thackeray के पास से shiv sena की कमान गई, उसके बाद जो है सरकार गई, सरकार के बाद उसके विधायक गए, विधायक के बाद जो है उनके पास कुछ भी ऐसा नहीं बचा जिसके बलबूते पर वो आगामी समय के चुनाव की रणनीति तैयार कर सकते थे। और उस जगह पर शरद पवार ने जो है उन्हें बड़े तोहफे के रूप में एमवीए गठबंधन के साथ आगामी चुनाव लड़ने का ये तोहफा दे दिया है। आपको क्या लगता है एमवीए पूरे जोरों शोरों के साथ चुनाव लड़ेगी तो यहाँ पर शिंदे को हरा पाना मुश्किल होगा या नहीं? कमेंट में जरूर बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte.